Hello friends, welcome to crazy GkTrick. मैं गौरव यादव एक बार फिर दोस्तों आप सभी के सामने। दोस्तों आज हम हमारे नेक्स्ट चैप्टर Classification, जी हाँ वर्गीकरण पर चर्चा करेंगे। इसके पहले दोस्तों हमने यहाँ पर रीजनिंग के हमारी सीरीज में छह चैप्टर पढ़ चुके हैं, clock, calendar, dice, coding decoding, blood relation और काउंटिंग ऑफ फिगर। यदि किसी दोस्त ने इन सभी चैप्टरों के वीडियो नहीं देखे हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहां पर आपको concept video plus practice session वाले वीडियो दोनों अवेलेबल हो जाएंगे। और दोस्तों यदि आपको इन सभी चैप्टरों की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर चले जाइए, वहां पर आपको ऑप्शन में अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अब हमारे चैप्टर Classification के बारे में। तो दोस्तों Classification के जो क्वेश्चन है वह दो से तीन नंबर के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि SSC CGL, ten plus two, CPO, MTS, SI, NTPC, railway, उसके अलावा RRB, उसके अलावा Patwari, Constable और अन्य एग्जामों में इसके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब दो से तीन नंबर के क्वेश्चन किस टाइप से पूछे जाते हैं, चलिए आगे डिस्कस करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यदि हम बात करें Classification की तो जिसका हिंदी में नाम है वर्गीकरण। और देखिए दोस्तों Classification जो है वह तीन प्रकार का होता है। देखिए यहाँ पर Classification तीन टाइप का, पहला होता है Classification ऑफ वर्ड्स या जिसे बोलते हैं शब्दों का वर्गीकरण। उसके बाद बात करें second number classification of alphabet, अक्षरों का वर्गीकरण, और उसके बाद में Classification ऑफ नंबर, अंकों का वर्गीकरण। तो दोस्तों यहाँ से भी हम मिनिमम एक क्वेश्चन यहाँ से माने Classification ऑफ वर्ड्स से, एक क्वेश्चन हम यहाँ से Classification ऑफ अल्फाबेट से माने और एक क्वेश्चन Classification ऑफ नंबर से माने, तो यह चैप्टर कम से कम तीन नंबर का तो एग्जाम में पूछा ही जाता है और इम्पोर्टेंट भी है और बिल्कुल सिंपल चैप्टर है। देखिए आपने इसके क्वेश्चन करे होंगे। तो चलिए दोस्तों हम डिस्कस करते हैं वर्गीकरण के पहले टाइप पर, शब्दों का वर्गीकरण। देखिए दोस्तों Classification ऑफ वर्ड्स, शब्दों का वर्गीकरण, इसमें आपको क्या है, चार एलिमेंट दिए जाएंगे या चार शब्द दिए जाएंगे और बोला जाएगा इन चारों में से कोई तीन जो है वो एक समान होंगे, एक जैसे, और कोई एक जो है वह अलग होगा, तो उस अलग को छांटिए या फिर चुनिए। ठीक है, तो आपको करना क्या है यहाँ पर, जैसे हम यदि अलग देखने जाएंगे एलिमेंट में तो सभी एलिमेंट की कुछ ना कुछ खासियत या कुछ ना कुछ कमी होती है, इसलिए हमें क्या करना है, जो भी हमें चार एलिमेंट दिए गए हैं उनमें से हम क्या करेंगे, तीन एक समान ढूंढने की कोशिश करेंगे कि तीन एलिमेंट एक जैसे कैसे हो रहे हैं, तो एक अपने आप अलग निकल जाएगा। देखिए कैसे, क्वेश्चन से देखिए, यहाँ पर हमें पहला क्वेश्चन दिया है, चार शब्द नीचे दिए गए हैं या चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह एक समान है, मतलब तीन जो है वो एक जैसे हैं और कोई एक असमान है, उस असमान का चयन करिए। ठीक है, चलिए देखिए यहाँ पर क्या क्या दिया हुआ है हमें। गंगटोक, हैदराबाद, औरंगाबाद और चेन्नई, ये सभी सिटी के नाम दिए हैं, गंगटोक, हैदराबाद, औरंगाबाद और चेन्नई। अब यहाँ पर यदि ध्यान से देखें तो गंगटोक, हैदराबाद और चेन्नई ये तीनों पर्टिकुलर किसी न किसी राज्य की राजधानियां हैं और औरंगाबाद कोई भी कैपिटल या राजधानी नहीं है। तो हमारा यहाँ पर आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। क्लियर है दोस्तों? जैसे जैसे हम यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन सॉल्व करते आएंगे आपको यहाँ पर लॉजिक मालूम पड़ता जाएगा कि कैसे कैसे लॉजिक हमें लगाना है। जैसे देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड, यहाँ पर भी हमें चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी एक तरह समान है या एक तरह एक समान है और एक असमान है, उस असमान का शब्द का चयन करना है। तो देखिए क्या क्या दिया हुआ है, मॉनिटर, प्रिंटर, माउस और विंडोज। अब यदि दोस्तों यदि हम बात करें मॉनिटर, प्रिंटर और माउस, तो यह एक हार्डवेयर की कैटेगरी में आ जाते हैं और विंडोज जो है वह सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग एक सिस्टम है। विंडोज क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर में आ जाता है। तो बाकी के तीन जो है हार्डवेयर की कैटेगरी में आ जाएंगे और विंडोज जो है वह सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आ जाएगा। तो यहाँ पर एक एलिमेंट अलग कौन सा है, विंडोज। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों हमारा, ऑप्शन डी। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रहा है? बिल्कुल ईजी है। यहाँ पर Classification ऑफ वर्ड्स या पूरा चैप्टर ही हम देखें तो क्वेश्चन इसके ईजी आते हैं, बस कभी कभी क्वेश्चन लेंदी आते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी एक तरह एक समान है और कोई एक अलग है। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन में कौन सा एक अलग दिख रहा है, नौका, याच, पनडुब्बी और जहाज। ये चारों के चारों पानी में रहते हैं, परंतु नौका, याच और जहाज पानी के ऊपर तैरते हैं और पनडुब्बी पानी के अंदर रहती है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। क्लियर है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर हमें चार एलिमेंट क्या दिए हुए हैं, बिल्ली, भेड़िया, बकरी और गाय। बिल्ली, भेड़िया, बकरी और गाय। तो यहाँ पर देखिए भेड़िया ही एक ऐसा जानवर है जो इन चारों में जंगली जानवर है और बाकी के तीन कैसे हैं, पालतू जानवर। मतलब बिल्ली, बकरी और गाय जो है वो पेट एनिमल हो गए और भेड़िया जो है वो वाइल्ड एनिमल हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, वह भी यही बोलता है कि चार शब्द दिए गए हैं, तीन किसी न किसी एक तरह समान है या एक जैसे हैं और कोई एक अलग है। तो देखिए क्या क्या दिया हुआ है, शलजम, गोभी, गाजर और आलू, सभी सब्जी हैं, शलजम, गोभी, गाजर और आलू। अब यहाँ पर यदि बात करें दोस्तों गोभी की, तो यह जमीन के ऊपर उगता है, गोभी जो है वह सर उठा के जीता है और बाकी सभी सर झुका के जीते हैं। जी हाँ, मतलब शलजम, गाजर और आलू जमीन के अंदर उगते हैं और गोभी जमीन के ऊपर उगता है। क्लियर है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
Next question, question number six, चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी एक तरह से एक समान है और कोई एक असमान है, उसका चयन करिए। तो देखिए यहाँ पर चार एलिमेंट कौन से दिए हैं, मूंगफली, जीरा, सरसों और सौंफ। तो मूंगफली अलग होगा, क्यों दोस्तों? क्योंकि मूंगफली जो है वो मसालों में ऐड नहीं होता, बाकी के तीन किस्में हैं मसालों की कैटेगरी में आते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, बिल्कुल सिंपल था ये तो। यहाँ पर भी चार एलिमेंट दिए हैं, तीन एक जैसे हैं, फोटोकॉपी मशीन, माइक्रोवेव, स्कैनर और प्रिंटर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, फोटोकॉपी मशीन है, माइक्रोवेव है, स्कैनर है और प्रिंटर है। तो यहाँ पर एक एलिमेंट दोस्तों अलग कौन सा होगा बता दीजिए, माइक्रोवेव। क्यों? क्योंकि ये घरेलू प्रोडक्ट है, घर में उपयोग होता है। बाकी के तीन जो है वो स्टेशनरी प्रोडक्ट है, फोटोकॉपी मशीन हो गई, स्कैनर हो गया और प्रिंटर डिजिटलाइजेशन के काम में आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, माइक्रोवेव। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन भी कुछ इसी प्रकार है। यहाँ पर सभी क्वेश्चन दोस्तों इसी प्रकार दिए गए हैं कि चार शब्द नीचे दिए गए हैं या चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी एक तरह एक समान है और कोई एक असमान है, उस असमान का चयन करिए। तो चलिए आइए यहाँ पर एलिमेंट देख लेते हैं हम डायरेक्ट, वृत्त, त्रिभुज, रेखा चित्र और आयत। तो यहाँ पर यदि हम देखें रेखा चित्र या उसका मतलब होता है स्केच, तो स्केच पर्टिकुलर फिक्स नहीं बताता कि किसकी स्केच है या फिर कौन सी आकृति है, क्योंकि रेखा चित्र का मतलब ही क्या होता है, स्केच या बनाना, तो उसमें हम कुछ भी बना सकते हैं। बाकी सभी पर्टिकुलर क्या है, शेप है। वृत्त भी एक शेप है, त्रिभुज भी एक शेप है और आयत भी एक शेप है, पर स्केच एक पर्टिकुलर शेप नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। क्लियर है दोस्तों? चलिए तो दोस्तों इसके दो क्वेश्चन और देख लेते हैं, फिर सेकेंड टाइप पर डिस्कस करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर भी हमें चार एलिमेंट दिए गए हैं, हीरा, एल्यूमिनियम, टंगस्टन और तांबा। इनमें से कोई तीन एक जैसे हैं और कोई एक अलग है। तो यहाँ पर बात करें यदि हम एल्यूमिनियम, टंगस्टन और तांबा की, तो ये तीनों क्या है दोस्तों, धातु है। ठीक है, और यहाँ पर हीरा जो है वह अधातु है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, हीरा, क्योंकि बाकी के तीन कैसे हैं, मेटल है, मतलब धातु है, और हीरा कैसा है, अधातु। आगे बात करते हैं लास्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर भी हमें चार एलिमेंट दिए गए हैं, भूटान, बांग्लादेश, चीन और पाकिस्तान। अब इनमें से कौन सा एक अलग है, जब चारों के चारों ये देश हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों यदि, तो फ्रेंड्स यहाँ पर भूटान, बांग्लादेश और पाकिस्तान, इन तीनों को यदि हम देखें तो ये सार्क के सदस्य हैं। ठीक है, और चाइना जो है वो सार्क का सदस्य नहीं है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, चीन, ऑप्शन सी। ये तीन एक जैसे कैसे हो गए, क्योंकि भूटान, बांग्लादेश और पाकिस्तान कैसे हैं, सार्क के सदस्य। ठीक है, चलिए तो यहाँ तक था दोस्तों Classification ऑफ वर्ड्स, मतलब शब्दों का वर्गीकरण। कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे जिनमें आपको चार एलिमेंट दिए जाएंगे और कोई एक अलग एलिमेंट होगा, उसमें से छांटना होगा आपको। तो आप कैसे छाटेंगे दोस्तों, यहाँ पर सीख गए आप। तीन एलिमेंट जो है आपके वह आपको एक जैसे ढूंढना है और कोई एक एलिमेंट अलग होगा वह अपने आप अलग हो जाएगा, ऑड वन आउट निकल जाएगा। चलिए अब इसी प्रकार से हम बात करते हैं Classification ऑफ अल्फाबेट की, मतलब अक्षरों के वर्गीकरण की।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर Classification ऑफ अल्फाबेट, अक्षरों का वर्गीकरण में आपको क्या है कि चार अल्फाबेट दिए जाएंगे या अक्षर दिए जाएंगे, उनमें से कोई तीन एक समान होंगे और कोई एक अलग होगा। तो वापस हमें क्या करना है, तीन एक जैसे ढूंढ लेना है, तो एक अपने आप अलग निकल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था Classification ऑफ अल्फाबेट, यहाँ पर आपको ए बी सी डी के जो नंबर मैंने आपको कोडिंग डिकोडिंग में याद करवाए थे वो यहाँ पर भी आपको काम में आएंगे। चलिए देखिए कैसे, कुछ इस प्रकार। पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है हमें, चार अक्षर समूह दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी एक तरह एक समान है और कोई एक असमान है, उस असमान समूह का चयन करें। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमें कुछ कैरेक्टर दिए गए हैं, जैसे कुछ लेटर दिए गए हैं एफ, डब्ल्यू, बी और ए। अब यहाँ पर आपको लॉजिक किसे लगाना है उसे देखिएगा। तो एफ, डब्ल्यू और बी दोस्तों ये तीनों क्या है, व्यंजन, और ए जो है वह स्वर है, मतलब वॉवेल है, इसलिए हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पर ऑप्शन डी। उसी प्रकार से देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेकंड, यहाँ पर भी चार एलिमेंट दिए गए हैं ए, ई, आई और डी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ए, ई और आई ये तीनों कैसे हो गए, स्वर, और जो डी है वह क्या है, कॉन्सोनेंट, मतलब व्यंजन। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। क्लियर है दोस्तों, समझ में आया? ये तो बिल्कुल सिंपल थे। चलिए आइए थोड़ा सा इसका लेवल बढ़ाते हैं। चलिए देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहाँ पर हमें चार अक्षर समूह दिए गए हैं। अब यहाँ पर तीन एक जैसे होंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एबीसीडी के नंबर बहुत काम आएंगे। जैसे पहला हम ऑप्शन चेक करते हैं बी और एस। अब यहाँ पर इसे कैसे चेक करना है, तो देखिए बी से एस को कनेक्ट करके हम देखते हैं, बी का नंबर होता है दो, यहाँ पर लिख लेते हैं बी और एस, बी का नंबर होता है दो और एस का नंबर होता है उन्नीस। अब यदि बी से दोस्तों एस पर जा रहे हैं मतलब कितना हो रहा है, प्लस सेवनटीन। उसी प्रकार देखिए दोस्तों ई से वी, ई से हम वी पे जाते हैं, ई का नंबर पांच, वी का नंबर ट्वेंटी टू, कितना हो गया, प्लस सेवनटीन प्लस सत्रह। चलिए थर्ड ऑप्शन चलते हैं डी एक्स। डी से हम यदि एक्स पर जाएंगे तो देखिए डी का नंबर होता है फोर, एक्स का नंबर होता है ट्वेंटी फोर, मतलब कितना जुड़ गया, प्लस ट्वेंटी। और आई से जेड पर जाएंगे तो आई का नंबर होता है दोस्तों नाइन और जेड का नंबर होता है ट्वेंटी सिक्स, मतलब कितना हो गया, प्लस सेवनटीन। ठीक है, तो बाकी के जो तीन एलिमेंट हैं मतलब कौन कौन से, बी एस, ई वी और आई जेड, इन सभी में प्लस सेवनटीन का लॉजिक लग रहा है और डी और एक्स में क्या हो रहा है, प्लस ट्वेंटी। तो हमारा यहाँ पर आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी, डी और एक्स। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पहले एलिमेंट से दूसरे एलिमेंट में जाने के लिए प्लस बीस जोड़ना पड़ रहा है, बाकी के सभी में प्लस सत्रह जोड़ना पड़ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों एबीसीडी के नंबर यदि आपको याद होंगे तो क्वेश्चन को सॉल्व करना ज्यादा आसान होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए यहाँ पर हमें चार एलिमेंट दिए गए हैं, M N R, A B F, I J N और एफ जी एल। देखिए मैं आपको इसे पूरा ब्रीफली सॉल्व करके बताता हूँ। एम एन आर, Comma A B F comma I J N comma last element क्या दिया गया है दोस्तों, एफ जी और एल। अब यहाँ पर दोस्तों हमें तीन एलिमेंट दिए गए हैं एक पद में, एक स्टेप में, ठीक है। अब इसे कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पर दोस्तों ध्यान दीजिए, पहले से हम दूसरे एलिमेंट पर जाएंगे, पहले से दूसरे पर जाएंगे और दूसरे से तीसरे एलिमेंट पर जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, यदि हम M से N पर जाएंगे तो क्या होगा, प्लस वन। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पर A से B पर जाएंगे तो भी प्लस वन, I से J प्लस वन और F से G ये भी प्लस वन। तो यहाँ तक तो सभी कैसे थे, सेम। आगे देखते हैं, N से R प्लस फोर, B से F प्लस फोर, J से N प्लस फोर, परंतु यहाँ पर हम G से L पर जाएंगे। अब देखिए G का नंबर कितना होता है सात और L का नंबर कितना होता है ट्वेल्व। तो सात से बारह पर जाएंगे तो कितना हो गया प्लस फाइव। तो देखिए बाकी सभी एलिमेंट में plus one plus four plus one plus four plus one plus four हो रहा है और आखिरी वाले एलिमेंट में क्या हो रहा है प्लस वन प्लस फाइव। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी, एफ जी और एल। क्यों? क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, पहले से दूसरे एलिमेंट में प्लस वन और दूसरे से तीसरे एलिमेंट में क्या हो रहा है प्लस फाइव। क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर, यहाँ पर दो एलिमेंट दिए गए हैं, टी से एस मतलब क्या हो गया दोस्तों माइनस वन, पी से ओ मतलब क्या हो गया दोस्तों माइनस वन, एफ से यदि जी पर जाएंगे तो क्या होगा प्लस वन और एक्स से डब्ल्यू पर जाएंगे तो क्या हो गया माइनस वन। तो बाकी के तीन जगह आपको क्या दिख रहा है माइनस वन और एफ से जी पर जा रहे हैं तो क्या हो रहा है प्लस वन, मतलब सीधी सी बात है यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा ऑप्शन सी। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रहा है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है, चार अक्षर समूह दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह एक समान है और कोई एक असमान है, उस असमान समूह का चयन करें। यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और यहाँ पर देखिए दोस्तों एक ही स्टेप में चार एलिमेंट दिए गए हैं। आइए इसे लिख लेते हैं। यहाँ पर सी बी सी डी पहला ऑप्शन हो गया, दूसरा ऑप्शन हो गया आई एच आई जे, तीसरा ऑप्शन हो गया ओ एन ओ पी और चौथा ऑप्शन हो गया दोस्तों क्या यू टी यू डब्ल्यू। बस अब यहाँ पर वापस वही करना है, पहले से दूसरा एलिमेंट देखना है, दूसरे से तीसरा एलिमेंट देखना है और तीसरे से चौथा देखना है। या फिर आप एक एफर्ट ये भी लगा सकते हैं, पहले से दूसरा एलिमेंट देख लीजिए और तीसरे से चौथा एलिमेंट देख लीजिए। देखिए आइए सॉल्व करते हैं। जैसे यहाँ पर हम देखें सी से यदि बी पर जाएंगे दोस्तों तो क्या होगा माइनस वन, उसी प्रकार आई से एच पर जाइए तो क्या होगा माइनस वन, उसी प्रकार से दोस्तों ओ से एन पर जाएंगे तो भी क्या होगा माइनस वन और यू से टी पर जाएंगे तो भी क्या होगा माइनस वन। तो यहाँ तक तो सभी कैसे हैं सेम। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीसरे चौथे एलिमेंट को कनेक्ट करते हैं। सी से डी दोस्तों क्या हो गया प्लस वन, आई से जे प्लस वन, ओ से पी प्लस वन और यू से डब्ल्यू क्या प्लस वन होगा क्या? नहीं, क्योंकि यू का नंबर कितना होता है 21 और डब्ल्यू का नंबर कितना होता है 23, तो कितना ऐड हो गया प्लस टू। तो देखिए सभी जगह क्या हो रहा है minus one plus one minus one plus one minus one plus one और चौथे वाले ऑप्शन में क्या हो रहा है, पहले से दूसरे में तो माइनस वन हो रहा है, पर एलिमेंट तीसरे और चौथे में क्या हो रहा है प्लस टू। तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी, बिल्कुल सिंपल। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए दोस्तों यहां पर इसे भी लिख लेते हैं, डी सी बी ए, दूसरा ऑप्शन है एच जी एफ ई, तीसरा ऑप्शन है पी क्यू आर एस, चौथा ऑप्शन है आर क्यू पी ओ। बस अब क्या करना है दोस्तों, पहले से दूसरा एलिमेंट देख लेंगे और तीसरे से चौथा एलिमेंट देख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर एक पर्टिकुलर सीक्वेंस फॉलो हो रहा है, डी से सी पर जा रहा है, सी से बी पर जा रहा है और बी से ए पर जा रहा है। मतलब क्या हो रहा है दोस्तों, minus one minus one minus one. आगे देखते हैं, एच से जी पर जा रहा है, जी से एफ पर जा रहा है और एफ से ई पर जा रहा है, minus one minus one minus one. अगला देखिए दोस्तों, पी से क्यू मतलब प्लस वन। अब देखिए पी से क्यू मतलब क्या हो गया प्लस वन, क्यू से आर मतलब प्लस वन और आर से एस ये भी क्या हो गया प्लस वन, आर से क्यू माइनस वन, क्यू से पी माइनस वन और पी से ओ भी माइनस वन। तो देखिए बाकी के सभी एलिमेंट में क्या हो रहा है minus one minus one minus one और ऑप्शन थर्ड में सभी क्या हो रहे हैं plus one plus one plus one. ठीक है, तो यहां पर हमारा आंसर क्या होगा ऑप्शन सी। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट, ध्यान से समझिएगा, यहां पर कुछ एक अलग लॉजिक आपको देखने को मिलेगा। यहां पर देखिए दोस्तों हमें चार एलिमेंट दिए गए हैं और सभी में पांच पांच कैरेक्टर दिए गए हैं। देखिए दोस्तों यदि हम पहले ऑप्शन को ध्यान से देखें, जैसे ए बी सी डी और ई, तो यह वॉवेल से शुरू हुआ और वॉवेल पे ही खत्म हो गया। ठीक है, दूसरे ऑप्शन के देखिए आई एफ जी एच और ओ, आई ये भी वॉवेल से शुरू हुआ, वॉवेल पे खत्म हो गया। आगे देखिए अगला option, option C A P Q R और एल, वॉवेल से शुरू हुआ परंतु वॉवेल पे खत्म हुआ क्या? नहीं, कंसोनेंट पर खत्म हुआ। और आखिरी देखिए यू एल एम एन और ई, यह भी वॉवेल से शुरू हुआ और वॉवेल पर खत्म हुआ। तो यहां पर चारों ऑप्शन में पहला, दूसरा और चौथा ऑप्शन एक ऐसा है जो वॉवेल से शुरू हो रहा है और वॉवेल पर ही खत्म हो रहा है, केवल तीसरे ऑप्शन को छोड़कर, क्योंकि तीसरा ऑप्शन क्या हो रहा है, वॉवेल से तो स्टार्ट हो रहा है परंतु कंसोनेंट पर खत्म हो रहा है। तो इस प्रकार के लॉजिक भी आप लगा सकते हैं क्वेश्चन को देखकर। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। क्लियर है दोस्तों? चलिए आइए इसके दो क्वेश्चन और देख लेते हैं, फिर चलेंगे टाइप थर्ड पर।
चलिए फ्रेंड्स देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर भी हमें चार अक्षर समूह दिए गए हैं जिसमें से तीन एक जैसे होंगे और कोई एक अलग होगा। आइए दोस्तों इसे लिख लेते हैं, एम पी, यहाँ पर दूसरा ऑप्शन लिख लेते हैं के एन, तीसरा ऑप्शन है हमारा यू डब्ल्यू, उसके बाद में अगला ऑप्शन है चौथा डी और जी। अब यहाँ पर दोस्तों इसलिए मैंने पहले आपको कहा था कि यदि जिसे एबीसीडी के नंबर याद हैं उसके लिए ये क्वेश्चनों को सॉल्व करना बिल्कुल ही आसान होगा। चलिए देखिए, यदि नंबर नहीं भी याद है तो कोई बात नहीं दोस्तों, आपके लिए मैं हूँ, बस आप थोड़ा सा उसके लिए प्रैक्टिस करिएगा तो आपको एग्जाम में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा ये। जल्दी जल्दी से आप क्वेश्चन को जितनी जल्दी लगाएंगे उतनी जल्दी आप दूसरे स्टूडेंट से आगे चलते जाएंगे। टाइम मैनेजमेंट भी जरूरी है हमारे लिए, ठीक है। चलिए आइए दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं एमपी की। तो एम का नंबर होता है दोस्तों तेरह और पी का नंबर होता है सोलह, मतलब कितना जुड़ गया प्लस थ्री। के का नंबर होता है इलेवन, एन का नंबर होता है फोर्टीन, मतलब प्लस थ्री। उसी प्रकार से यू का नंबर इक्कीस, डब्ल्यू का नंबर तेईस मतलब प्लस टू, और डी का नंबर फोर और जी का नंबर सेवन मतलब कितना हो गया प्लस थ्री। तो यहाँ पर तीसरे जो हमारा एलिमेंट दिया गया है, थर्ड जो ऑप्शन दिया गया है, उसमें केवल अकेले में प्लस टू हो रहा है, बाकी सभी में क्या हो रहा है प्लस थ्री। तो हम यहाँ पर किस ऑप्शन को टिक करेंगे, ऑप्शन सी को। यहाँ पर ऑड वन आउट हमारा कौन सा है, ऑप्शन सी। बाकी सभी में प्लस थ्री हो रहा है पहले से दूसरे एलिमेंट में जाने के लिए, और तीसरे में क्या हो रहा है प्लस टू। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए देखिए इसे भी लिख लेते हैं यहाँ पर ऑप्शन को सभी को, एम ओ आर वी, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है डी एफ आई एम, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है क्यू एस वी जेड, और चौथा ऑप्शन हमें दिया गया है ई एफ जी और जे। देखिए यहाँ पर भी चार एलिमेंट दिए गए हैं, तो क्या करेंगे हम, पहले से दूसरे एलिमेंट को चेक करेंगे और तीसरे से चौथे एलिमेंट को चेक करेंगे। तो पहले हम क्या करते हैं, पहले से दूसरे एलिमेंट को चेक करते हैं सभी ऑप्शन में। तो देखिए एम से यदि ओ पर जाएंगे तो क्या होगा प्लस टू, डी से एफ पर जाएंगे तो भी क्या होगा प्लस टू, क्यू से एस पर जाएंगे तो भी क्या होगा प्लस टू, और ई से यदि हम एफ पर जाएंगे तो क्या होगा दोस्तों प्लस वन। तो यहाँ पर हमें अब आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि देखिए बाकी सभी में पहले से दूसरे एलिमेंट में क्या हो रहा है plus two plus two plus two, और चौथे ऑप्शन में पहले से दूसरे एलिमेंट में जाने के लिए क्या हो रहा है प्लस वन। तो यहीं पर हमारा आंसर आ गया ऑप्शन डी। तो देखिए दोस्तों कुछ इसी प्रकार के आपको लॉजिक एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे Classification ऑफ अल्फाबेट में। मेरे ख्याल से आप सभी को समझ में आ गया होगा। आप इसकी प्रैक्टिस करिएगा, आपको और ज़्यादा आसान पड़ते जाएंगे। चलिए एक लास्ट पार्ट बचा हुआ है, एक लास्ट टाइप बचा हुआ है हमारा Classification का, तो आइए उसे भी पढ़ लेते हैं। Classification ऑफ नंबर मतलब अंकों का वर्गीकरण।
चलिए देखिए फ्रेंड्स, Classification ऑफ नंबर मतलब अंकों का वर्गीकरण में आपको क्या है, यह भी दोस्तों उसी प्रकार है जिस प्रकार से हमें यहाँ पर अभी हमने दो पढ़े हमारे टाइप, Classification ऑफ वर्ड्स जिसमें हमें चार शब्द दिए थे, Classification ऑफ अल्फाबेट जिसमें हमें चार अल्फाबेट दिए थे, उसी प्रकार से यहाँ पर हमें चार नंबर दिए जाएंगे। देखिए जैसे पहला क्वेश्चन है 71, 87, 59 और 73। इन चारों नंबर में से तीन नंबर एक जैसे होंगे किसी न किसी रीजन से और कोई एक अलग होगा। तो देखिए यहाँ पर बात करते हैं 87 की। तो देखिए 87 एक ऐसा नंबर है जो केवल तीन से डिवाइड हो रहा है, बाकी के जो एलिमेंट है वह तीन से डिवाइड नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन बी, क्योंकि 87 किससे डिवाइड हो जाएगा, तीन से। क्लियर है दोस्तों। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 49, चार नंबर दिए गए हैं, 49, 64, 16 और 25। तो देखिए यहाँ पर हमें जो चार नंबर दिए गए हैं उनपचास, चौसठ, सोलह और 25, इसमें से कोई तीन एक जैसे होंगे। अब देखिए यहाँ पर 49 को देखें तो यह 7 का स्क्वायर होता है, 64 को देखें तो यह 8 का स्क्वायर होता है, ठीक है, 8 का वर्ग होता है, 16 को देखें तो यह 4 का वर्ग होता है और 25 को देखें तो यह 5 का वर्ग होता है। तो अब दोस्तों आप बोलेंगे दोस्तों सर ये तो सब एक जैसे हो गए, परंतु यहाँ पर दोस्तों ध्यान दीजिए जो 64 है वह 8 का स्क्वायर, उसी के साथ साथ 4 का क्या होता है, क्यूब भी, 4 चौक 16 और 16 चौक 64। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा दोस्तों, 64, क्योंकि 64 एक स्क्वायर भी हो गया और एक क्यूब भी हो गया, ठीक है, यह दोनों है और बाकी के सभी क्या हैं, स्क्वायर। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, चार संख्याएं दी गई हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह एक समान है और कोई एक असमान है, उस संख्या का चयन करें। तो यहाँ पर देखिए 173, 181, 179 और 183, ये जो चार नंबर दिए गए हैं इनमें से कोई तीन एक जैसे होंगे और कोई एक क्या होगा, अलग। तो देखिए ये सभी के सभी हमें विषम दिख रहे हैं, मतलब ऑड दिख रहे हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं हम यदि 183 की, तो दोस्तों 183 जो है वह अकेला जो है वह तीन से डिवाइड हो जाएगा और बाकी के सभी क्या हैं, अभाज्य संख्या है, है ना दोस्तों। तीन छंग अठारह, तीन एकम तीन, यह जो है वह डिवाइड हो रहा है तीन से, मतलब यह एक भाज्य संख्या हो गई और बाकी के सभी क्या हैं, अभाज्य। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, 183। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फोर। यहाँ पर भी आपको चार एलिमेंट दिए गए हैं, उनमें से तीन एक समान होंगे और कोई एक अलग होगा। तो देखिए 65, 170, 195 और 50। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर 65, 170, 195 और 50, यहाँ पर यदि हम बात करें 195 की, तो यह भी एक ऐसा नंबर है जो तीन से डिविजिबल हो जाएगा और बाकी की संख्याएं तीन से डिविजिबल नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी।
तीन छंग अट्ठारह और तीन बचे पंद्रह। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए यहाँ पर भी हमें चार नंबर दिए गए हैं, 127, 130, 118 और 129। अब दोस्तों यहाँ पर हम 127 की यदि बात करें तो यह एक अकेली अभाज्य संख्या है, एक प्राइम नंबर है, यह किसी से भी डिवाइड नहीं होगी, मतलब एक से या फिर खुद से डिवाइड होगी। बाकी की जो चार संख्याएं हैं वह भाज्य संख्याएं हैं, तो इसलिए यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, 127। क्लियर है दोस्तों? चलिए आइए इसके कुछ और क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स देखिए अगला क्वेश्चन। यहाँ पर हमें चार संख्याएं दी गई हैं, 224, 226, 336 और 448। अब सभी संख्याओं को यदि हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर ये सभी की सभी कैसी हैं, सम संख्याएं हैं। अब यदि सभी सम संख्याएं हैं तो हमें इसमें दूसरा एफर्ट लगाना होगा। तो देखिए डिवाइड वाला फंडा लगाते हैं इसमें। 224 यह चार से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, 226 यह चार से पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा, 336 यह भी चार से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा और 448 यह भी चार से पूरा पूरा विभाजित या डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा, 226। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 226 एक ऐसी संख्या है जो चार से पूरा पूरा विभाजित नहीं हो रही है और बाकी की तीन जो है चार से पूरी पूरी डिवाइड हो रही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। यहाँ पर भी हमें चार संख्याएं दी गई हैं जिनमें से तीन एक समान होगी और कोई एक संख्या अलग होगी। देखिए 47, 57, 67 और 37। यदि सभी को मैं देखें तो ये सभी की सभी विषम संख्याएं हैं, ऑड फिगर हैं ये सभी, परंतु यहाँ पर 57 जो है दोस्तों वह एक भाज्य संख्या है, मतलब कंपोजिट नंबर है, इसमें भाग चला जाएगा। किसका? तीन का भाग जा सकता है। ठीक है, 57 में तीन का भाग जा सकता है, तीन एकम तीन, देखिए यहाँ पर तीन से भाग दे दीजिए, तीन एकम तीन और तीन नाम सत्ताईस, या फिर इसमें उन्नीस का भाग भी चला जाएगा। परंतु यहाँ पर देखें 47, 67 और 37 को, तो ये सभी कैसी हैं, प्राइम संख्या है। तो यहाँ पर 47, 67 और 37 एक ग्रुप बना रहे हैं प्राइम नंबर का, मतलब अभाज्य संख्याओं का, और 57 क्या है, एक कंपोजिट नंबर, मतलब भाज्य संख्या, इसलिए यह हमारा होगा आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पर भी हमें चार संख्याएं दी गई हैं। अब यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है, सिंपल है पर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर हमें एक स्टेप में चार एलिमेंट दिए गए हैं और कुछ बड़े नंबर दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा है 2936, अगले ऑप्शन में दिया गया है 3864, अगले ऑप्शन में दिया गया है 6394 और अगला ऑप्शन दिया गया है 4638। आइए इसे लिख लेते हैं। पहला ऑप्शन हमें दिया है 2936, दूसरा ऑप्शन हमें दिया गया है 3864, तीसरा ऑप्शन हमें दिया गया है 6394 और चौथा ऑप्शन हमें दिया गया है 4638। अब ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर हम पहले ऑप्शन में पहले और दूसरे एलिमेंट का इंटू करें, नौ दूनी कितना हो गया अठारह, और तीसरे और चौथे एलिमेंट का यदि इंटू करते हैं तो वो भी क्या आ रहा है अठारह, छह तिया अठारह। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर दूसरे ऑप्शन में पहले और दूसरे एलिमेंट का इंटू करते हैं तो आठ तिया चौबीस, और तीसरे और चौथे एलिमेंट का इंटू करते हैं तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा छह चौक चौबीस। तीसरे ऑप्शन का देखिए यहाँ पर पहले और दूसरे एलिमेंट का यदि हम इंटू करेंगे तो क्या आ रहा है अठारह, छह तिया अठारह, और तीसरे और चौथे एलिमेंट का यदि हम इंटू करेंगे तो क्या आ रहा है थर्टी सिक्स। अगला देखिए फोर और सिक्स, छह चौक चौबीस, यहाँ पर पहले और दूसरे एलिमेंट का इंटू क्या है ट्वेंटी फोर, और यहाँ पर तीसरे और चौथे एलिमेंट का मल्टीप्लाई भी क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर। तो देखिए केवल सिक्स थ्री नाइन फोर को छोड़कर बाकी सभी में पहले और दूसरे और तीसरे और चौथे का मल्टीप्लीकेशन कितना आ रहा है सेम। यहाँ पर अठारह अठारह है, यहाँ पर चौबीस चौबीस है और यहाँ पर भी चौबीस चौबीस है। तो हमारा यहाँ पर आंसर क्या होगा ऑप्शन सी। क्लियर दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर यहाँ पर हमें चार संख्याएं दी गई हैं जिनमें से तीन एक समान होगी और कोई एक अलग होगी। तो देखिए यहाँ पर पहले ही ऑप्शन में दो संख्याएं दी गई हैं बहत्तर तिरयालीस, इसी प्रकार से सभी में दिया गया है sixty eight forty, eighty five fifty seven, fifty five twenty seven. अब देखने में क्वेश्चन थोड़ा टफ लग रहा है पर है उतना ही सिंपल। देखिए कैसे, अब यहाँ पर हमें जो पहले ऑप्शन में दी गई संख्याएं हैं हम उनसे ही कुछ ना कुछ लॉजिक लगा के आंसर लेकर आएंगे। तो देखिए यदि बात करते हैं 72 से 43 की, तो 72 मतलब बहत्तर से तिरयालीस पर कैसे जाएंगे दोस्तों, कितना माइनस करना पड़ेगा कि बहत्तर से तिरयालीस पर चले जाएं, तो यहां पर हमें करना पड़ेगा माइनस ट्वेंटी नाइन। आगे देखिए अगला ऑप्शन है 68 और 40, इसे भी लिख लेते हैं 68 और 40। तो देखिए दोस्तों 68 से 40 पर जाने के लिए हमें क्या करना होगा माइनस ट्वेंटी एट। उसी प्रकार से देखिए 85 57, 85 से 57 पर जाने के लिए क्या करना होगा माइनस ट्वेंटी एट। और उसी प्रकार से 55 से 27 पर जाने के लिए क्या करना होगा माइनस ट्वेंटी एट। तो बिल्कुल सिंपल था, बस क्वेश्चन दिखने में थोड़ा सा अलग लग रहा था, मतलब कठिन लग रहा था। देखिए तो यहाँ पर आपका आंसर आ चुका, बिल्कुल हमारा आंसर आ चुका है। पहले से दूसरे एलिमेंट में जाने में माइनस ट्वेंटी नाइन हो रहा है, कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन फर्स्ट में। बाकी सभी में क्या है माइनस ट्वेंटी एट। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा ऑप्शन ए, सेवेंटी टू और फोर्टी थ्री वाला कॉम्बिनेशन। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन, एक लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है हमारा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन में यहाँ पर भी दो दो संख्या दी हुई है, 25, 55, 36, 44, 33 और 48। देखिए ध्यान से 25, 55, उसके बाद में देखें यदि हम थर्टी सिक्स, फोर्टी फोर, उसके बाद थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है थर्टी थ्री, फोर्टी एट और आखिरी ऑप्शन दिया हुआ है नाइनटीन और सिक्सटी वन। अब यहाँ पर देखिए पहला और दूसरा एलिमेंट को यदि देखें हम ध्यान से पहले ऑप्शन में, तो ये दोनों डिविजिबल है कि नहीं है, मतलब कंपोजिट नंबर है कि नहीं है, है। ये दोनों भाज्य संख्याएं हैं, ये दोनों भाज्य, इन दो, मतलब इन दोनों में भाग चला जाएगा। उसी प्रकार से दूसरे में देखिए छत्तीस और चौवालीस, ये दोनों भी कैसी हैं, कंपोजिट नंबर। आइए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये भी कंपोजिट नंबर है, ये भी कंपोजिट नंबर है, ये भी कंपोजिट नंबर है, ये भी कंपोजिट नंबर है। उसी प्रकार से थर्टी थ्री ये भी कंपोजिट नंबर है, ग्यारह से डिवाइड हो जाएगा, और ये भी कंपोजिट नंबर है। अब बात करते हैं ऑप्शन फोर्थ की, तो देखिए नाइनटीन ये एक प्राइम नंबर हो गया और सिक्सटी वन ये भी कैसा हो गया, एक प्राइम नंबर। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन हमारा बिल्कुल अलग है, क्योंकि बाकी सभी जो है कंपोजिट नंबर के कॉम्बिनेशन से बने हुए हैं और ऑप्शन फोर जो है वो प्राइम नंबर के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। क्लियर है दोस्तों? तो यहीं तक था दोस्तों एक छोटा चैप्टर यह हमारा Classification, जो कि एग्जामों में दो से तीन नंबर का पूछा जाता है। ठीक है, तो यहाँ तक दोस्तों यदि आपको समझ में आया हो, मेरे द्वारा बताई गई ट्रिक और क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बने रहिए मेरे साथ दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद।